हालो फ्रेंड्स माइसाइब रक्षुनील तंवर कंसल्टेंट एंटी और राइनो प्लास्टी सर्जन दोस्तों आज हम डिसकस करेंगे बिना ओप्रेशन कान के पर्दे में छेद का इलाज कैसे हो सकता है बर दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिएगी बैल चीजें जो हम कान के पर्दे में कि कान के पर्दे में कैrat of the Sean का येमरी बहुत बहुत बार क्या है कि सडन जो है इस हुमपंग होती है थपडस आपने के कारण है एक्सड़न साूंड का एक्स्पोजर होता है और एक्स्डेंटल से भी लग जूटता है दोस्तों ऐसा जो का हैं जो हमें समझनी होंगी कि पहली बात जो कान के परदे में जो होल है वो बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए पहली बात दूसरी बात वो जो कान के परदे में जो होल है उसमें फ्रेस होना चाहिए यानि जस्क दो तीन दिन के अंदर अंदर अगर पेशेंट आ जाता है उसक कोई इंफेक्शन और इस टाइप में नहीं होना चाहिए तो दोस्तों जो इसका जो ट्रीटमेंट है बिना ओप्रेशन के वह इसमें एक पेपर पैचिंग एक टेक्निक होती है जिसमें एक इंपोर्टेड एक जैल होता है जो जो कान का जो छेद है जो परफोरेशन है उसके नीचे नीचे जो है वो होल जो है वो बिलकुल जो है वो बंद हो जाता है कुछ परहिज होते हैं जो हमें रखने होते हैं पहला परहिज कान के परदे में जो कान के जो पानी अंदर नहीं जाना चाहिए तो नहने से पहले आपको कोटन नार्या ले सरसु के तेल में उसको जो है स्क्विज करके और लगाना चाहिए जिससे अंदर पानी नहीं जाए दूसरा आपके को ऐसे नोज ब्लॉविंग नहीं करना चाहिए और अमोमन अमोमन जो है डेड़ से दो मेने में वह बर जाता है दोस्तों ध्यान रहे अगर कान के परदे में जो चेद है वह बहुत यानि हमारा जो कान का परदा है उसके two-third हिससे में अगर traumatic perforation है तो वह बहुत कम chances है और वह possible नहीं है कि बिना operation भी ठीक हो सकता है हाँ अगर परदे के अंदर जो चेद है उसका side छोटा है fresh perforation है infection नहीं हुआ है तो बिना operation भी कान के जो परदे में चेद है उसका treatment हो सकता है paper patching की माध्यम से बट वो एक जो जिसको कहते हैं कि 100% ऐसा नहीं है कि वो possible है ही बट अगर समय पर पेशेंट आ जाता है तो उसको कह बिना operation भी paper patching की माध्यम से जो है वो traumatic perforation को ठीक कहा दाता है So I think this information is useful for you. You can share this information regarding the traumatic perforation to your friends, family and colleagues. Thank you.